गुड मॉर्निंग एवरीवन आज हम लोग UNIT 6 और यूनिट सेवन्थ जो है test and measurement in sports इसको कवर करेंगे। और आज सेवेंथ यूनिट ख़त्म हो जाएगी एनसीईआरटी की। तो एक नेल्सन मंडेला लीडर हैं साउथ अफ्रीकन के, आप लोग जानते होंगे। इन्होंने LEADERSHIP के बारे में कहा है, it's better to lead from behind and put others in front, specially when you celebrate, celebrate victory when nice thing occur. जब अच्छी चीज़ें होती हैं और आप विक्ट्री सेलिब्रेट करते हैं तो उस मोमेंट में अपने आप को पीछे रखना चाहिए और दूसरों को आगे की लाइन में रखना चाहिए, ठीक है। और यही एक LEADERSHIP की क्वालिटी होती है। और जब आप you take in front line when there is danger, आप पहली लाइन में रख रहिए जब कभी खतरा का अनुभूति होता है। The people will cell appreciate the your LEADERSHIP. तब लोग जो हैं, जो दुनिया है वो आपकी LEADERSHIP की यानी कि नेतृत्व की अप्रिसिएशन करेगी, यानी प्रशंसा करेगी। तो ये, ये मैं आप लोगों को क्यों सुना रहा हूँ, क्योंकि आज जो चैप्टर है हमारा वो है LEADERSHIP training in physical education. तो नेल्सन मंडेला ये जो है, इनका जो स्टेटमेंट है, इन, इनका जो स्टेटमेंट का जो, अ, कथन है, इन ये दिया गया है आपके एनसीईआरटी में। तो हो सकता है कभी क्वेश्चन जो है ये उठाकर पूछ दे LEADERSHIP के नाम पे कि यह कथन किसका है, तो उसमें महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, भगत सिंह या फिर नेल्सन मंडेला ऑप्शन में दे देगा। तो यदि आपको पता होगा तभी आप इसको कर पाएंगे, ठीक है। एक बुक में है इसलिए मैंने सोचा कि एक जो है प्रॉवर्ब या फिर स्टेटमेंट जो है जो अच्छे लीडर हैं उनका होना चाहिए, तो इसलिए मैंने यहाँ पर लाया है। देखिए क्वेश्चन जो आता है लीडर, लीडर का एक क्वेश्चन आता है कि लीडर की शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई है, तो आपको पता होना चाहिए इंडो यूरोपियन से हुई है, जिसका अर्थ होता है लैथो, L A I T H O, L A I T H O, लैथो, ठीक है। लैथो से हुआ है। लैथो का मीन्स क्या होता है, इसका मतलब होता है लैथो का to cause others follow a particular path, यानी कि एक पर्टिकुलर पाथ, एक विशेष यानी विशिष्ट पथ है, रास्ता है जिसको लोगों को लेकर चलना है, साथ साथ लेकर चलना है। लैथो मतलब ये होता है, ठीक है। अब क्वेश्चन देखिए, उसमें बहुत ज़्यादा नहीं है कि घुमा के पूछेगा, जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है क्या पूछ सकता है वही मैं लेकर आया हूँ। तो रॉक क्लाइंबिंग में कौन सा यंत्र या सामान यानी इक्विपमेंट जो है ज़रूरी नहीं है, तो इसमें देखिए रॉक क्लाइंबिंग दिया है, तो कैराबिनियर्स, कैराबिनर जो होता है और first aid kit, harness, helmet. देखिए फ्रेंड्स, हार्नेस जैसे थ्री पिन हार्नेस होता है, थ्री पिन हार्नेस होता है, इसमें आपका जो है जो लेग होता है फिट हो जाता है और ये वेस्ट बैंड से बांध दिया जाता है। तो हार्नेस तो होना रॉक क्लाइंबिंग में बहुत ज़रूरी है, ठीक है। हेलमेट होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि रॉक मान लीजिए फॉल होता है तो आपके हेड को हिट ना करे, इसलिए हेलमेट भी पहनते हैं। और कैराबिनर्स, कैराबिनर्स का उपयोग कहाँ पे होता है? कैराबिनर्स जो है हम क्या करते हैं, जब रॉक क्लाइंबिंग करते हैं तो जो पहाड़ों, जो पत्थरों के बीच में एक कील नुमा जो संरचना होता है उसको हम फंसाते हैं और अपनी क्लाइंबिंग को ऊपर तक चढ़ते जाते हैं। तो इसकी भी ज़रूरत होती है, इसकी भी ज़रूरत है, इसकी भी ज़रूरत। देखिए रॉक क्लाइंबिंग जो है इंडोर स्पोर्ट्स में आता है और आउटडोर में भी इनफैक्ट आता है, बट जो रॉक क्लाइंबर होता है वो अपने साथ कोई किट नहीं लेके, एडिशनल किट लेकर नहीं चढ़ता है, एक्सेप्ट जो है इक्विपमेंट लेने के अलावा उसके पास और कोई किट नहीं होती, फर्स्ट एड किट नहीं लेता है। तो इसलिए ये आंसर देखिए बहुत बहुत ही डिफ़िकल्ट था कि आप लोग भी नहीं समझ पाएंगे। फर्स्ट एड किट तो हर जगह ज़रूरी है, बट रॉक क्लाइंबिंग में क्यों नहीं ज़रूरी, तो मैंने आप लोगों को बता दिया। तो अगर ये ऐसा ऑप्शन आता है तो फर्स्ट एड किट का कोई ज़रूरत नहीं पड़ता है ड्यूरिंग रॉक क्लाइंबिंग। यह केवल और केवल माउंटेनियरिंग के टाइम पे ज़रूरत पड़ता है, जब आप ट्रैकिंग करेंगे तब ज़रूरत पड़ता है, या फिर पैरासेलिंग करते हैं, या फिर आप कैनोइंग, कयाकिंग, ये सब सारी इवेंट जो करते हैं क्रॉस कंट्री, इस तरीके से तब आपको ज़रूरत पड़ती है फर्स्ट एड किट की। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और यह जो है uphesc जब मैं एग्ज़ाम दे रहा था assistant professor UP higher education commission का, <clears throat> उस टाइम पे भी ये सेम क्वेश्चन पूछा था, वैरियोमीटर का प्रयोग किस में किया जाता है, किस खेल में किया जाता है, ऐसा पूछा था, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन है para jumping, mountaineering, parasailing, paragliding. तो देखिए फ्रेंड्स, यह जो है ना वैरियोमीटर, इसका उपयोग जो किया जाता है वो पैराग्लाइडिंग में ही किया जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा पैराग्लाइडिंग, ठीक है। और मैं एक क्वेश्चन आप लोगों को बता दूं, शायद यहाँ पर मैंने पीडीएफ नहीं लिया हुआ है, बनाया नहीं है, फ़ोटो नहीं खींचा था। तो एक क्वेश्चन और आ सकता है इसमें जिसका मैं जिक्र करना चाहूँगा कि आप लोगों को ये पढ़ना चाहिए। देखिए ये जो LEADERSHIP है, ये LEADERSHIP है, LEADERSHIP की उत्पत्ति तो मैंने बता दिया कहाँ से, इंडो अमेरिकन से हुआ है। और तो और इसमें एक क्वेश्चन और आता है कि LEADERSHIP के जो है, एक लीडर, एक लीडर की क्या क्वालिटीज़ होते हैं।
तो देखिए फ्रेंड्स, अगर ये क्वेश्चन आता है ना तो most of the time, most of the time क्या होता है कि all of the above answer होते हैं, ठीक है, all of the above answer होते हैं। तो आप लोगों को जो है उसके लिए एकदम तैयार होना चाहिए कि all of the above answer तो नहीं है, तो ये था, ठीक है। अभी हम चलते हैं test and measurement. Test and measurement in sports. देखिए यह जो टॉपिक है यह अपने आप में बहुत बड़ा चैप्टर है, बट एन सी ई आर टी में थोड़ा सा कम दिया हुआ है, बट अपने आप से भी मैं थोड़ा सा क्वेश्चन जो है यहाँ पर बनाया हुआ हूँ, सो that जो है आप लोगों के बेसिक कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो और ऐसे क्वेश्चन अगर आ जाए तो आप जो है ईजिली टैकल कर पाएँ, ठीक है। तो ये देखिए पहला क्वेश्चन है, zero degree temperature and zero weight is an example of which scale. देखिए फ्रेंड्स, तीन टाइप के स्केल्स, चार टाइप के स्केल्स होते हैं। No I am real, no I am real, इस तरीके से no I am real. N stand for nominal, O stand for ordinal, I stand for interval, R stand for ratio. ये चार टाइप के स्केल होते हैं, बट इसमें डिफरेंसेस आपको पता होना चाहिए। ऑर्डिनल मतलब होता है दूसरा, चौथा, छठवां पोजीशन, और इंटरवल में होता है दो से चार तक, ठीक है, इंटरवल होता है पाँच से छः तक, इस तरीके से इंटरवल होता है तो उसे इंटरवल कहते हैं। नॉमिनल स्केल में मतलब होता है प्लेस और थिंग्स जो नाउन टाइप के होते हैं। नॉमिनल मतलब राम, श्याम, बाजार, मार्केट, ये सब जो होते हैं नॉमिनल स्केल्स के अंतर्गत आते हैं। रेशियो जो होता है वह जो है जीरो को प्रदर्शित करता है। जैसे कि कोई भी चीज़ है वो जीरो है भले ही, बट उसका जो परिमाण होगा, जो उसकी क्वांटिटी होगी वो जीरो नहीं होगी। जैसे zero degree temperature, zero degree temperature, zero मतलब जीरो डिग्री टेम्परेचर मतलब कोई टेम्परेचर ही नहीं है, नहीं, उसमें है कुछ परिमाण है, बट उसका नाम क्या है, जीरो डिग्री है। इसी तरीके से जीरो वेट, ठीक है, तो ये था इसमें आता है रेशियो स्केल में आता है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और हर जगह घुमा फिरा के पूछता है, चाहे नेट का एग्जाम हो, चाहे tgt pgt कहीं भी, भी ये क्वेश्चन पूछता है। देखिए बॉडी फैट जो होता है किससे संबंधित है, किससे मेजर किया जाता है बॉडी फैट, नहीं किससे मेजर नहीं होता है पूछा बॉडी फैट। देखिए एक ऐसा ही क्वेश्चन कुछ घुमा के पूछा गया था टी आर ई टू में, तो बी एम आई से बॉडी फैट का पता चलता है कि ओवर फैट है, ओवर वेट है या फिर ओबेसिटी ग्रेड में है। बी आई ए का फुल फॉर्म मैंने बताया था, बायो इलेक्ट्रिकल इम्पेडियंस एनालिसिस, इससे भी होता है। डी एक्स ए का आप लोग बताइएगा कि क्या होता है, इसका फुल फॉर्म होता है। और हाइड्रोस्टैटिक वेइंग से भी आपका पता चलता है कि बॉडी फैट जो है कितना है। तो इसमें जो है डी एक्स ए भी है जो बॉडी फैट को मेजर करता है, बट डी एक्स ए का फुल फॉर्म आप लोग नहीं बताएंगे तो आप मैं बता देता हूँ। इसका फुल फॉर्म होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए अगला जो है दो से तीन क्वेश्चन जो है फुल फॉर्म पे पूछता है, ठीक है। तो हो सकता है B M I, B I A, D X A, अपेंस, आफर, ये सब, इन सबसे क्वेश्चन, एन सी टी ई, इन सबसे क्वेश्चन बन सकते हैं। तो डी एक्स ए का भी फुल फॉर्म आप याद कर लीजिएगा, डुअल एनर्जी एक्सरे। देखिए मैं लिख देता हूँ, dual, D stand for dual, dual energy, ठीक है, D stand for dual energy होता है। और A X stand for x-ray, x-ray होता है। ए स्टैंड फॉर होता है, ए स्टैंड फॉर होता है एब्जॉर्स, एब्जॉर्प्शन होता है ना, एब्जॉर्प्शन, एब्जॉर्प्शन, एक सेकेंड, एब्जॉर्प्शन होता है ना, एब्जॉर्प्शन मेट्री, ठीक है, एब्जॉर्प्शन मेट्री, एब्जॉर्प्शन मेट्री यानी कि जो एब्जॉर्ब करते हैं, एब्जॉर्प्शन उसका एक मात्रक होता है, ठीक है, जिसे हम मापते हैं, तो ये बॉडी फैट का ही होता है। तो इस तरीके से इसका आंसर क्या हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन अगर आकूट ऐसे दे दिया, केवल सी नहीं मापता है, बिल्कुल नहीं, ये तो मैंने बताया था, है ही, सी डी भी नहीं है, ए सी भी नहीं है, कोई नहीं है, तो इसका आंसर क्या होगा, इस विकल्प में जो आंसर दिया है इसका ऐसा कुछ नन ऑफ the above होगा, ठीक है, यानी कि सारे हैं, सारे मापते हैं, ठीक है, तो कोई नहीं इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए मैचिंग वाला क्वेश्चन है 18.5। देखिए बी एम आई का है, बी एम आई का है। जब इसको मैच करना है, मैच करने के लिए सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि अंडरवेट की कैटेगरी क्या होती है। अंडरवेट की कैटेगरी जब बिलो 18.5 होता है, याद कर लीजिए, लिख लीजिए, इंपॉर्टेंट है। अंडरवेट जब होता है जब बिलो 18.5 होता है, ठीक है। और नॉर्मल वेट कब होता है, नॉर्मल वेट जब होता है 18.5 से लेके 24.9 होता है, तो वो नॉर्मल वेट हो जाता है। तो यहाँ पर मैच कर लीजिए, ठीक है। अब 24.9 के बाद क्या होता है, 25.20 से लेके 29.9, यानी चार चार पाँच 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 जोड़ लीजिए, ठीक है, 4.9 जोड़ लीजिए, तो उसमें क्या होता है, ओवरवेट होता है, ठीक है। अब 29.9 के बाद 30 आएगा, तो 30 में ओबेसिटी फर्स्ट क्लास आ जाएगा, फर्स्ट ग्रेड आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद जो होगा 35 से लेके 39.9 तक ओबेसिटी टू ग्रेड हो जाएगा। इसी तरीके से फोर्टी से लेके एबव फोर्टी जो है ओबेसिटी थर्ड ग्रेड आ जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस तरीके से कभी मैचिंग का आ जाता है क्वेश्चन, तो आप लोग इसको कर दीजिएगा। देखिए डब्ल्यू एच आर का फार्मूला आपको याद करके रखना है, G W upon G H. देखिए वेस्ट कमर हमेशा ऊपर होता है हिप से, तो इसका फार्मूला हमेशा याद रखिए, G W upon G H. Trick to में रिमेंबर, कमर हमेशा ऊपर, कमर हमेशा ऊपर, किससे, हिप से। तो इस तरीके से याद कर लीजिएगा। ये और यही सेम क्वेश्चन जो है B P S C T R E two में पूछा गया था, ठीक है। अब एक न्यूमेरिकल है, देखिए एक न्यूमेरिकल भी आया था, उसमें बहुत ईजी न्यूमेरिकल था आ, अपने टी आर ई टू में, जो कि स्पीड से था कि उसका स्पीड क्या होगा, ऐसी तरीके से वेलोसिटी था, सॉरी वेलोसिटी का था, एक बहुत ईजी सवाल था, टेन मीटर पर सेकेंड का था, ठीक है। देखिए एक आदमी का हाइट जो है वन एटी थ्री सेंटीमीटर है और वजन जो है वन नाइन्टी फाइव किलोग्राम है।
उसको किस कैटेगरी में रखा जाएगा। अब क्वेश्चन सीधे सीधे बिलो 18.5 से लेके या 18.5 से लेके 24.9 नहीं देके इस तरीके से क्वेश्चन पूछ लेगा और पूछ देगा किस कैटेगरी में आता है, तो आपको उस, उसके लिए तैयार होना पड़ेगा। तो इसका देखिए फ्रेंड्स, हमने सूत्र देखा था बीएमआई का। BMI stand BMI stand for क्या होता है, बॉडी मास इंडेक्स। इसमें होता है वेट अपॉन हाइट का होल स्क्वायर। हाइट किसमें रहेगा, मीटर में रहेगा, और वेट कितना किसमें रहेगा, किलोग्राम में रहेगा। तो किलोग्राम में वेट तो दिया है नाइन्टी, नाइन्टी फाइव दिया हुआ है। अब देखिए यहाँ पर जो है सेंटीमीटर में हाइट दिया हुआ वन एटी थ्री सेंटीमीटर, तो इसको मीटर में चेंज करेंगे तो one point eight three point into one point eight three, ठीक है। तो one point eight three into one point eight three जब काउंट गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, three point three four eight nine हो जाएगा, ठीक है। अपॉन इसमें नाइन्टी फाइव के जी सब भाग, इसमें भाग दे देंगे तो ये कितना आ जाएगा, ये लगभग लगभग आ जाएगा twenty eight point twenty eight point three six seven आ जाएगा। अब twenty eight point three six seven, twenty eight point three six seven किसमें आता है, किस वेट कैटेगरी में आता है, यहाँ पर देख लीजिए आप लोग, क्योंकि आप लोगों को तो याद अभी कराया ही था। Twenty eight point seven three seven किस कैटेगरी में आता है, नॉर्मल कैटेगरी में, तो ये नॉर्मल वेट हो जाएगा भाई, नॉर्मल नहीं सॉरी सॉरी ये ओवर वेट में होगा ना, इसका मैचिंग जब कराया था तो ओवर वेट में आएगा, ठीक है। तो ये जो हो जाएगा ओवर वेट में। इसी तरीके से बहुत सारे क्वेश्चन पूछ देगा आपको, तो आप अगर इसका जो है याद किए हुए हैं, कैटेगरी याद किए हैं, below eighteen five, eighteen point five is normal category, eighteen point five से लेके ट्वेंटी फोर पॉइंट नाइन तक आपका होगा नॉर्मल कैटेगरी, ठीक है। Below eighteen point five under weight होता है, sorry below eighteen point five under weight, eighteen point five से twenty four point nine normal weight, then twenty five से लेके ट्वेंटी नाइन पॉइंट नाइन तक क्या हो जाएगा, ओवरवेट हो जाएगा। फिर उसके बाद obesity one class, obesity two class, obesity third grade, ठीक है। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को आप लोग हल कर लेंगे। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस बार ये रिपीट होने के चांसेस हैं। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार, W H O stand for World Health Organization, स्वस्थ मनुष्य का डब्ल्यू एच आर कितना होना चाहिए? ऑप्शन है जीरो पॉइंट नाइन से one point zero, one more than zero point nine, less than zero point nine. तो इसका आंसर है less than zero point nine. Women का कितना होना चाहिए waist and waist and hip ratio? इसका जो है as per W H O zero point eight five है, केवल पॉइंट फाइव जो है जीरो पॉइंट जो है जीरो फाइव जो है केवल जो है मेन से पीछे हैं, इनको नीचे रखा गया है, तो इनका जो है जीरो पॉइंट एट फाइव जो है होना चाहिए स्टैंडर्ड्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्किन फोल्ड से क्या मापते हैं? देखिए यहाँ पर स्किन फोल्ड से हम क्या मापते हैं? स्किन फोल्ड से हम वेट मापते हैं क्या? बिल्कुल नहीं। और गर्थ मेजरमेंट या फिर ओवर फैटनेस मापते हैं क्या? देखिए गर्थ मेजरमेंट के लिए तो डब्ल्यू एच आर का फार्मूला है, बॉडी फैट के लिए आपको बताया ही था बी एम आई का फार्मूला है। ओवर फैटनेस, ओवर फैटनेस जैसे मान लीजिए आपका स्कैपुला हो गया या फिर, आ, या फिर स्कैपुला हो गया या इलियो फेमरल जो होता है, जो बॉडी फैट होता है ना, बॉडी फैट जो है पेट की एब्डोमिनल जो फैट होते हैं उसको हम स्किन फोल्ड से ही मापते हैं। तो ओवर फैटनेस इसका आंसर हो जाएगा कि ओवर फैटनेस जो है स्किन फोल्ड से मापते हैं। एक क्वेश्चन इधर है, एक्टोमार्फिक क्या है? Relative standard, sorry relative slenderness of the body of ageing. देखिए स्लेंडर बॉडी जो होती है ना एक्टोमार्फिक होता है। तीन तरीके के सेल्डन ने दिया था सोमैटोटाइप जो बॉडी होती है, वो था, पहला था एक्टोमार्फिक, एक्टो एक्टोमार्फिक, मीजोमार्फिक और एंडोमार्फिक। ठीक है, तो एंडोमार्फिक जैसे मोटे तगड़े लोग होते हैं, मीजोमार्फिक जो होते हैं अच्छे शेप वाले होते हैं, उनका फिजिक बहुत ही अच्छा होता है, गठीले होते हैं। एक्टोमार्फिक जो होते हैं lean and thin slender type होते हैं। तो इसका आंसर ये हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके से आपको पढ़ना पड़ेगा, आगे आने वाले चैप्टर्स में मैं कवर कर दूंगा। वो ज़्यादा ज़्यादा डिस्क्राइब किया है ट्वेल्थ वाले एन सी ई आर टी में, तो जब उसका टर्न आएगा तो मैं ज़्यादा अच्छे तरीके से आप लोगों को एलाबोरेट करूँगा। अब यहाँ पर देखिए skin fold caliper, calipers is explained by. देखिए स्किन फोल्ड जो कैलिपर्स था फ्रेंड्स, ये आपके एन सी ई आर टी में दिया गया, तो मैंने सोचा कि हो सकता है ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकता है। M H Slaughter and T G Lohmann द्वारा इसको एक्सप्लेन किया गया था स्किन फोल्ड कैलिपर्स को। ठीक है, तो यह था वीडियो फ्रेंड्स, कैसा लगा वीडियो? यदि अच्छा पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा, एक हार्ट ज़रूर भेजिएगा, ठीक है, थम्स अप ज़रूर करिएगा, सो that हमें भी पता चले कि किसको किसको वीडियो अच्छा लग रहा है और कौन-कौन कमेंट्स कर रहा है। ठीक है, और आपके कमेंट्स कोई सुझाव हो तो ज़रूर बताइएगा। इसी तरीके से मैं अपना अगला कड़ी जो है जारी रखूँगा जब तक कि आप लोगों का एग्ज़ाम ना हो जाता है। तो तैयारी करते रहिए। So thanks for watching, have a nice day.